दोस्तो अभी आप जिस आदमी को बेहुदा हरकते करते हुए देख रहे हो इसका नम चिप है जो कि लोगों के घर में टीवी केबल लगाने का काम करता है वो अपने लाइफ में काफी डिस्टर्ब है क्योंकि वो बच्पन से ही टीवी देखकर ही बड़ा हुआ है इसलिए उसका एक भी दोस्त नहीं है और वो एक सनकी किस्म का आदमी है वहीं दूसरी तरफ स्टीवेन नाम का एक आदमी जो कि अपनी गल्फरेंड से ब्रेक अप होने के बाद उस सहर में शिफ्ट हुई है वो जब अपने नए घर में टीवी देख रहा था तबी वो टीवी में कोई भी चैनल को ठीक से नहीं देख पा रहा था इसलिए वो एक केबल मैन को बुलाता है लेकिन वो केबल मैन उसके घर में आने में काफी देर करता है और सुबह से शाम हो जाती है परेशान होकर स्टीवेन जब बात्रों में नहाने के लिए जाता है तब यो केबल में उसके घर के दर्वाजे को जोर जोर से नौक करने लगता है वो इतनी जोर जोर से दर्वाजे को नौक कर रहा था जैसे कि वो काफी हरबड़ी में है इसलिए स्टीवेन जब दर्वाजा खोलता है तब यो देखता है कि वो केबल मैन वहां से जा रहा था इसलिए वो उसे रोकता है हम देखते हैं कि वो आदमी और कोई नहीं बलकि चीप है जो कि स्टीवेन के पास आकर कहता है कि मैं पिछले 8 घंटों से तुम्हारे घर के बाहर खड़ा हूँ लेकिन तुमने दर्वाजा नहीं खोला जिसमें स्टीवेन कहता है कि तुमने तो बस अभी नौक किया दरसल चीप 8 घंटे पहले ही आया है पर दिमाग में लोचा होनी की वज़े से वो दर्वाजे के बाहर से स्टीवेन के हरकतों को देख रहा था खेर वो घर के अंदर आकर घर को अच्छी तरीके से चेक करने लगता है और ऐसे ऐसे गंदे इशारे करता है जैसे कि वो कोई टे चैनल्स को फ्री में देने के लिए कहता है जिसमें चीप उससे एक भी पैसा नहीं लेता और उसे सारे चैनल्स फ्री में दे देता है क्योंकि वो उसके साथ दोस्ती करना चाहता था जाते वक्त चीप उसे अगले दिन उसके साथ घुमने चलने के लिए जोर जबर्दस्ती मनवाता है अगले दिन स्टीवेन जब टीवी देख रहा था तभी चीप उसके घर के बाहरा कर जोड़ जोड़ से उसे पुकाड़ने लगता है वो स्टीवेन से कहता है कि आज वो दुनों घूमने जाने वाले है इसलिए वो अपने साथ एक ट्रक को लेकर आया है खेर वो स् की मा घर के कामों में बिजी रहती थी साथ ही साथ वो बीमल बाबा की तरह स्टीवेheld को उसकी लब लाइफ को ठीक कहने के लिए आइड़िया देता है और वो स्टीवेन को उसकी guardian प्रेंट रॉबिन के साथ एक रोमेंटिक मुवी देखने के लिए कहता है खेर अगले दिन स्टीवेन जब बास्केट बॉल खेल रहा था तब यूँ आपर चीप आ जाता है और वो भी स्टीवेन के साथ बास्केट बॉल खेलने लगता है इसी बिच वो उस मैदान में इस त काफी सारे भॉइस मैसेजेस रिसीव होता है जिसको सुनकर उसे चीप के उपर शक होने लगता है क्योंकि चीप उसके लाइफ में थोड़ा ज्यादा ही दखल दे रहा था और वो उसे स्टॉक भी कर रहा था खेरता भी कोई दर्वाजा नौक करता है और वो उसे चेक करने पड़ता है लेकिन इससे पहले की कॉल लगता तभी दर्वाजे में कोई जोर-जोर से नौक करने लगता है और स्टीवें जब दर्वाजा खोलता है तभी उसके सामने चीप होता है वो कहता है कि तुमने मुझे बुलाया और देखो मैं चलाया जबकि स्टीवें ने अभी कल उसके साथ डिनर पर चलने के लिए राजी करवा लेता है अगली रात वो स्टीवेन को एक रेस्टूडेंट पर लेकर जाता है जिसका नाम था Medieval Times वहाँ पर एक खुबसूरत औरत उनके पास आकर उनके ओर्डर के बारे में पूछती है जिसमें चीप कहता है कि मेरे लिए फोर्थ नाइट और इसके लिए एक किंग फिशर लेकर आओ जिसके बाद वो दोनों वहाँ पर खचर की लड़ाई देखते हैं और काफी मस्ती करते हैं घर आने पर स्टीवेन अपने घर में एक बड़ा सा टीवी और एक एक्सपेंसिब होम थिएटर देखता है जिसको चीप ने छुपकर उसके घर में घुसकर उसे खुश करने के लिए लगाया था जिसको देखकर उसे चीप के उपर शक होता है क्योंकि चीप अंजान होने के बावजुद उसके लाइफ में काफी टांग अड़ा रहा था हदो तब बार हो जाती है जब उसके घर में कुछ लोगों को पार्टी करने के लिए बुलाता है और स्टीवेन भी उस पार्टी में काफी इंजोई करता है इसी दोरन वो एक लड़की के साथ गुलचड़े उड़ाने लगता है और तबी चीप उहां पर आकर उसकी उस अवस्ता में ही एक फोटो खीच लेता है अगली सुबा चीप उसे बताता है कि कल रात वो जिस लड़की के साथ गुलचेडरे उड़ा रहा था वो एक प्रोस्टिटीट थी जिसको सुनकर वो काफी परिशान हो जाता है क्योंकि उसने अपनी गल्फरेंड रॉबिन के साथ चीट किया है अब चीप के उपर गुसा हो कर वो उसे वहां से चले जाने के लिए कहता है और उसे धक्के मार कर घर से निकाल देता है दूसरी तरफ चीप नहीं चाहता है कि उसकी स्टीवेन के साथ दोस्ती तूट जाए इसलिए वो स्टीवेन को खुश करने के लिए उसकी गल्फरेंड रॉबिन को स्टॉक करने ल ये सब कुछ बताती है और उसके साथ फिर से पैच अप कर लेती है। उसराथ चिप स्टीवेन के पास आकर उससे कहता है कि मैंने तुम्हें तुम्हारी गल्फरंड को बापस लाने में मदद की है। जिसके बाद स्टीवेन उसे ये सब कुछ करने के लिए शुक्रिया कहता है लेकिन वो साफ कह देता है कि वो उसके साथ दोस्ती नहीं रखना चाहता है क्योंकि चीप उसकी लाइफ में कुछ ज्यादा ही इंटर्फियर कर रहा था जिसको सुनकर चीप को काफी बुरा लगता है अगले दिन स्टीवेन जब अपने आफिस में काम कर रहा था तब यूँआ पर पुलिस आकर उसे चोरी का सामान अपने घर पर रखने के लिए एरेस्ट कर लेते हैं स्टीवेन समझ जाता है कि चीप उसके साथ बदला लेने के लिए ये सब कुछ कर रहा है और उसने जो expensive home theater उसके घर में लगाया था वो चोरी का है वो पुलिस को समझाने की कोशिश करता है और उन्हें चीप के बारे में बताता है लेकिन investigation करने पर पुलिस को कोई भी चीप नाम के आदमी के बारे में पता नहीं चलता और वो स्टीवेन से कहते हैं कि चीप नाम का कोई भी हैता है कि अगर तुम मेरे दोस्त नहीं हो तो फिर तो तुम मेरे दुश्मन के बराबर हो और इसलिए मैं तुम्हारे साथ दुश्मनी निभा रहा हूं जेल से छुटने के बाद स्टीवेन जब अपनी गर्फरेंट के साथ उसके घर में पार्टी के लिए जाता है तब ही रॉबिन के फैमिली के साथ काफी इंजोई करता है और स्टीवेन उसे देख कर भी कुछ भी नहीं कर पाता इस्टीवेन रॉबिन और उसके फैमिली को समझाने की कोशिश करता है कि चीप एक पागल आदमी है और वो उसे स्टॉक करता है और उसी नहीं उसे जेल में भेज जा था लेकिन रॉबिन के फैमिली मेंबर्स को उसके बातों पर भरोसा नहीं होता खेर अगले दिन चीप उससे बदला लेने के लिए उसके बॉस के पास एक वीडियो क्लिप भेजता है जिसमें स्टीवेन उसकी बॉस की काफी बुराया कर रहा होता है जिसको देखकर उसके समपनी के लिए काम करता था उसे वहां से निकाल दिया गया है वो एक मेंटली डिस्टर्ब आदमी है और वो बचपन सही तीवी देखकर बढ़ा हुआ है इसलिए वो केबल कनेक्शन के बहाने लोगों को स्टॉक करता है और उन्हें परिशान करता है इधर चीप स्टीवे को वापस करने के लिए कहता है थोड़ी दिर में वहां पर पुलिस भी आ जाते हैं जिस वज़े से चीप रॉबिन को स्टीवें के हवाले कर देता है और अपने अकेला पन से परेशान होकर खुदकुशी करने की कोशिश करता है लेकिन बाद में हमें पता चलता है कि वह अ जचने लगता है यानि चीप को अभी परिशान करने के लिए अपना दूसरा दोस्त मिल चुका है और दोस्तों इसी के साथ ही इस मुवी की कहानी खत्म हो जाती है